जो मैं हूं नहीं उसकी क्यों नुमाइश की जाए, क्यों ना हकीकत से निपटने की आजमाइश की जाए। Hello friends, this is Girijesh Kumar Mall and you are watching English Gurukul. Dear friends, narration English grammar का एक ऐसा टॉपिक है जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस बोर्ड परीक्षाओं में तो पूछे ही जाते हैं, साथ ही साथ लगभग प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे SSC, banking, UPSC, TET, CTET, super TET इत्यादि में भी खूब पूछे जाते हैं। और मजे की बात यह है कि इसे हम जूनियर क्लासेस से पढ़ते भी आ रहे हैं, फिर भी एग्जाम्स में हम इसको लेकर के कंफ्यूज हो जाते हैं और हमसे त्रुटि हो जाती है। आखिर है क्या ये Narration? हमारे लिए Narration समझना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्या English grammar में इसका इतना इंपॉर्टेंस है कि बिना इसके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स क्रैक करना मुश्किल हो जाता है? और यदि ये इतना ही इंपॉर्टेंट है तो हम इसे सीखें कैसे? डियर फ्रेंड्स, यदि आप ये सब जानना चाहते हैं, Narration से रिलेटेड हर प्रकार का कंफ्यूजन दूर करना चाहते हैं, Narration की एबीसीडी से लेकर के एक्स वाई जेड तक आप सीखना चाहते हैं, तो मेरे साथ बने रहिए। मैं आपको Narration की थ्री लेक्चर्स की एक सीरीज प्रोवाइड करने वाला हूं, जिससे कि आप Narration के एक एक रूल्स, एक एक ट्रिक्स को विधिवत समझ लें और आपके मुंह से अपने आप ये शब्द निकले कि अरे वाह, Narration की चेंजिंग इतनी आसान तरीके से भी हो सकती है क्या। तो आइए स्टार्ट करते हैं Narration. एक्चुअली Narration का मतलब होता है कथन, या नैरेट शब्द से बना हुआ है। नैरेट का मतलब होता है to tell something forward, the act of telling a story और कन्वर्सेशन, अर्थात बातचीत को व्यक्त करने की कला या किसी बातचीत को व्यक्त करना। डियर स्टूडेंट्स, आप इतना तो जानते ही हैं कि बातचीत सदैव दो या दो से अधिक लोगों के बीच में होती है। हमें अक्सर इस बातचीत को व्यक्त करने की आवश्यकता पड़ जाती है। कई बार ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि ये जो बातचीत होता है दो या दो से अधिक लोगों के बीच में, जिसमें एक ये स्पीकर होता है यानी बोलने वाला होता है और बाकी ये श्रोता होते हैं, तो इस बातचीत को कई बार ऐसी जरूरत पड़ जाती है कि हमें व्यक्त करना पड़ता है।
तो इस बातचीत को व्यक्त करने के दो तरीके हैं। पहला तो तरीका यह है कि ये जो स्पीकर है, इसकी कही हुई बात को ठीक उसी के शब्दों में बिना कोई फेरबदल किए हुए, बिना किसी प्रकार का परिवर्तन किए हुए हम व्यक्त कर देते हैं। और दूसरा तरीका यह है जिसमें हम स्पीकर की कही हुई बात को उसी के शब्दों में ना व्यक्त करके उसका हम भाव प्रकट करते हैं। आइए हम इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। सपोज दैट ये सेंटेंस है, Ashok said I am working hard for the examination. एक दूसरा सेंटेंस ले लेते हैं, Ashok said that he was working hard for the examination. अब जरा दोनों वाक्यों को ध्यान से आप देखिए। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि दोनों में एक ही मैसेज है। अशोक ने कहा कि मैं परीक्षा के लिए कठिन परिश्रम कर रहा हूं। दूसरा वाला वाक्य, अशोक ने कहा कि वो परीक्षा के लिए कठिन परिश्रम कर रहा था। दोनों में सेम मैसेज है, लेकिन दोनों वाक्यों को अगर आप ध्यान से देखिए तो दोनों में डिफरेंस है। पहले वाक्य में जो स्पीकर है ये अशोक, इसकी कही हुई बात को हम ठीक उसी के शब्दों में व्यक्त कर रहे हैं, बिना किसी प्रकार का कोई बदलाव किए हुए। तो इस तरह का वाक्य जिसमें हम वक्ता की कही हुई बात को ठीक उसी के शब्दों में व्यक्त करते हैं, उसको हम बोलते हैं Direct Narration या Direct speech. Direct speech. और दूसरे वाक्य में देखिए, हम वक्ता की कही हुई बात को ठीक उसी के शब्दों में न व्यक्त करके बल्कि उसका हम भाव प्रकट किए हैं, अपने शब्दों में व्यक्त किए हैं। तो जब हम वक्ता की कही हुई बात को ठीक उसी के शब्दों में, उसके एक्चुअल वर्ड्स में ना व्यक्त करके जब हम अपने शब्दों में व्यक्त करते हैं तो उसको बोलते हैं हम Indirect Narration या Indirect Speech. मुझे लगता है अब आपको इतना तो क्लियर हो गया कि Direct Narration क्या होता है और Indirect Narration क्या होता है। चलिए हम आपको और क्लियरिफाई करते हैं।
मैंने अभी आपको बताया कि जब किसी वाक, वाक्य में वक्ता यानी स्पीकर की कही हुई बात को ठीक उसी के शब्दों में जब हम व्यक्त करते हैं तो उसको कहते हैं Direct Narration या Direct speech. और जो वक्ता की कही हुई बात है उसको हम इन्वर्टेड कामा के अंदर व्यक्त करते हैं। इसको हम और एग्जाम्पल लेके समझते हैं। आइए यहां ये वाक्य देखिए, the teacher said to Mahesh you are my student. यहां पे देखिए टीचर ने महेश से कहा, शिक्षक ने महेश से कहा कि तुम मेरे शिष्य हो। अब यहां पे शिक्षक यानी स्पीकर जो है, टीचर, इनकी कही हुई जो बात है ठीक उसी शब्दों में व्यक्त की गई है जिन शब्दों में इन्होंने कहा है। इस सेंटेंस को ध्यान से देखिए। तो जब वक्ता की कही हुई बात को ठीक उसी के शब्दों में व्यक्त करते हैं तो क्या उसको कहते हैं? अभी मैंने आपको बताया था, उसको हम बोलते हैं Direct speech या Direct Narration. ठीक, अब इसके ध्यान से अगर आप देखें तो आप पाएंगे कि इसके दो पार्ट हैं। एक तो इन्वर्टेड कामा से बाहर का पोर्शन जो देखिए हाईलाइट हो रहा है, जो अंडरलाइन दिख रहा है आपको, जो इन्वर्टेड कामा से बाहर का पोर्शन है इसको हम बोलते हैं रिपोर्टिंग स्पीच। पहला पार्ट तो ये हो गया, और दूसरा पार्ट जो इन्वर्टेड कामा के अंदर है इसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं। क्लियर हो गया? यानी कि Direct speech या Direct Narration के दो पार्ट, रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच। अब रिपोर्टिंग स्पीच पे आ जाइए। रिपोर्टिंग स्पीच के तीन सब पार्ट हो सकते हैं। पहला क्या, जो स्पीकर है यानी कि जो बोल रहा है, ये इसको हम बोलते हैं स्पीकर या सब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग वर्ब। और जिस वर्ब की सहायता से ये अपनी बात कहता है उसको हम बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। क्लियर हुआ? और ये स्पीकर जिससे अपनी बात कहता है उसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग वर्ब।
क्लियर हुआ? अब आइए जरा हम सेकेंड पार्ट की बात कर लें, indirect Narration की बात कर लें। अभी मैंने आपको बताया था कि जब वक्ता की कही हुई बात को ठीक उसी के शब्दों में व्यक्त ना करके हम उसका सारांश प्रकट करते हैं, हम उसका भाव प्रकट करते हैं, तो उसको बोलते हैं indirect speech. अब हमें यही तो सीखना है कि ये जो Direct speech का वाक्य है इसको हम इनडायरेक्ट में कैसे बदलें। एक्चुअली Direct speech या Direct Narration का जो वाक्य होता है उसमें कुछ हमको बदलाव करने पड़ते हैं indirect speech में बदलने के लिए। विशेष रूप से वर्ब का जो टेंस है उसमें हमें बद-, चेंजिंग करनी पड़ती है। प्रोनाउन अगर है तो उसमें हमें बदलाव करना पड़ता है। समय अथवा स्थिति की निकटता बताने वाले जो शब्द हैं उसमें हमको चेंजिंग करनी पड़ती है। तो ये कुछ हमें चेंजिंग करनी पड़ती है, कुछ सर्टेन रूल्स हैं जिनको हमें अपनाना पड़ता है, जिनके द्वारा हम Direct speech के वाक्य को इनडायरेक्ट में बदलते हैं। जैसे यही सेंटेंस है, the teacher said to Mahesh you are my student. अब इसी को अगर हम इनडायरेक्ट में हम बदलें तो ये होगा कि the teacher told Mahesh that he was his student. ये जो सेंटेंस है इनडायरेक्ट का, ये ऊपर वाले सेंटेंस का indirect speech है। अगर इस वाक्य को आप, यानी indirect speech वाले वाक्य को आप ध्यान से देखें तो आपको कुछ ग्रामेटिकल बदलाव नजर आएगा। आइए देखते हैं कौन-कौन सा बदलाव इसमें हुआ है। अगर आप ध्यान से इसको सीख लेंगे तो आगे आप बड़ी इजी वे में हर चीज को बहुत बेहतर तरीके से समझ लेंगे। सबसे पहले तो आप देखिए यहां जो रिपोर्टिंग वर्ब है, रिपोर्टिंग वर्ब यानी कि ये जो सैड है, ये देख रहे हैं, ये किसमें बदला है, ये टोल्ड में बदल गया है, देख रहे हैं आप। दूसरा क्या बदलाव हुआ है, ये जो इन्वर्टेड कामा है और कामा, इसके जगह पे दैट का प्रयोग हुआ है। और जो ये प्रोनाउन था यू और माई, ये देखिए ही में और हिज में change हो गया। और साथ साथ देखिए यहां पे ये जो वर्ब है रिपोर्टेड स्पीच का, ये भी देखिए change होकर के पास्ट फॉर्म में आ गया है।
तो ये कुछ सर्टेन रूल्स हैं, कुछ ट्रिक हैं जिसको हमें अपनाना पड़ता है Direct speech के वाक्य को indirect speech में बदलने के लिए। आइए अब हम सीखते हैं कि कैसे Direct speech के वाक्य को हम इनडायरेक्ट में बदलें। क्लियर? यहां देखिए, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते समय हमें कुछ बिंदुओं को ध्यान रखना पड़ता है। मसलन कौन सा है? Tense of the verb, pronoun और समय या स्थान की समीपता दर्शाने वाले शब्द और टाइप्स ऑफ सेंटेंस, वाक्य का प्रकार। जब भी हमको Direct speech का कोई वाक्य मिलेगा और हमें उसे indirect speech में change करना होगा तो हम इन चार चीजों पे अपना ध्यान फोकस करेंगे। Tense of the verb, pronoun और ऐसे शब्द जो समय अथवा स्थान की निकटता दर्शाते हैं और वह सेंटेंस किस प्रकार का है, जैसे कि वो एसर्टिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इंपरेटिव सेंटेंस है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है। तो किस प्रकार का सेंटेंस है, हर प्रकार के सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलने के लिए अलग सेपरेट रूल्स हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टेंस ऑफ द वर्ब से, यानी कि सबसे पहले हम सीखेंगे कि Direct speech के वाक्य को indirect speech में बदलते समय हम जो वाक्य का टेंस है उसमें किस प्रकार का बदलाव करेंगे। तो उसके लिए पहला रूल देखिए आप, <clears throat> यदि रिपोर्टिंग वर्ब, अभी मैंने आपको बताया था कि Direct speech का जो वाक्य होता है उसके दो पार्ट होते हैं। जो इन्वर्टेड कामा के बाहर का जो पार्ट होता है उसको हम रिपोर्टिंग स्पीच बोलते हैं, और जो रिपोर्टेड सॉरी जो इन्वर्टेड कामा के अंदर का जो पार्ट है उसको क्या बोलते हैं, रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं। अब रिपोर्टिंग जो स्पीच है उसमें मैंने आपको बताया था कि स्पीकर जिस वर्ब की सहायता से अपनी बात कहता है उसको बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। क्लियर हो गया। अब यदि रिपोर्टिंग वर्ब हमारा प्रेजेंट टेंस में है या फ्यूचर टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस नहीं बदलता है। क्या बदलाव करना पड़ता है? रिपोर्टेड स्पीच को रिपोर्टिंग स्पीच से कनेक्ट करने के लिए कनेक्टिंग वर्ड के रूप में हम दैट का प्रयोग करते हैं। जैसे कि ये वाक्य है, देखिए यहाँ पे, Radha says comma inverted comma Sudha is going to England. अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप कहाँ पे फोकस करेंगे, आप फोकस करेंगे ये रिपोर्टिंग वर्ब पे। अब रिपोर्टिंग वर्ब देखिए किस टेंस में है, सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, यानी कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में है।
तो रूल क्या कहता है? रूल ये कहता है कि यदि यह रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच का जो वर्ब है, जिसको देखिए यहाँ पे इज गोइंग है, यहाँ पे हाईलाइटेड है, ठीक, इसमें हम किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं करते हैं, केवल कामा और इन्वर्टेड कामा हटा करके दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे देखिए Indirect speech का वाक्य, Radha says that Sudha is going to England. यहाँ पे देखिए ये जो रिपोर्टेड स्पीच का जो वर्ब है इसके टेंस में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, देख रहे हैं आप, क्लियर। चलिए हम और एग्जाम्पल लेके समझते हैं। यहाँ पे देखिए Direct speech का वाक्य है, the teacher will say comma inverted comma all the children have become very naughty. यहाँ पे देखिए ये रिपोर्टिंग वर्ब देख रहे हैं, रिपोर्टिंग वर्ब जो यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये किस टेंस में है? ये सिंपल फ्यूचर में है, यानी कि ये फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में है। अभी मैंने बताया रूल क्या कहता है कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में है या फ्यूचर टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस नहीं बदलता है। तो क्या होगा, ये ये हो जाएगा the teacher will say that all the children have become very naughty. यहां देखिए ये वर्ब जो है कोई बदलाव नहीं हुआ है, अनचेंज्ड है। क्लियर हुआ? अब हम नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या है? यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस भी पास्ट टेंस में ही होगा। यानी कि रिपोर्टिंग वर्ब यदि पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच का वर्ब प्रेजेंट टेंस के किसी भी फॉर्म में है तो अपने इक्विवेलेंट पास्ट फॉर्म में बदल जाएगा। अब इसके अंतर्गत देखिए कौन कौन से रूल हैं। देखिए यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो और रिपोर्टेड स्पीच का वर्ब प्रेजेंट टेंस में है तो वो करस्पॉन्डिंग पास्ट फॉर्म में हो जाएगा, समतुल्य। यानी कि यदि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में है, जैसे ये वाक्य देखिए यहाँ पे, इसमें देखिए Ram said comma inverted comma Hari writes a letter. सबसे पहले तो आप ये देखिए कि रिपोर्टिंग वर्ब सेड है, क्लियर, यानी ये पास्ट टेंस में है। तो जब ये पास्ट टेंस में है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये रिपोर्टेड स्पीच का जो वर्ब है राइट्स, इसका टेंस बदलेगा, ये भी पास्ट टेंस में होगा। तो सबसे पहले हम ये पता लगाएंगे कि रिपोर्टेड स्पीच जो है किस टेंस में है। तो यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट है और मेन वर्ब में यस लगा हुआ है, यानी कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है। तो ये change किस में होगा? ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में होगा। ये देखिए यहाँ, Ram said that Hari wrote a letter.
क्लियर? और एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। Anil said comma inverted comma Seema is writing a letter. देखिए यहाँ पे ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है, देखिए यहाँ पे पास्ट टेंस में है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो रिपोर्टेड स्पीच का जो वर्ब है इसका टेंस बदलेगा, और ये किसमें है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है, तो ये बदल करके किसमें हो जाएगा, अपने इक्विवेलेंट पास्ट फॉर्म में, यानी कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में हो जाएगा। तो ये हो जाएगा Anil said that Seema was writing a letter. Reported speech को रिपोर्टिंग स्पीच से जोड़ने के लिए मैंने आपको बताया था कि दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग होगा ही होगा। क्लियर हुआ? आइए हम और वाक्य देखते हैं। Geeta said Sandhya has completed her work. यहां पे देखिए रिपोर्टिंग वर्ब तो हमारा पास्ट टेंस में है। अब हम देखते हैं रिपोर्टेड स्पीच हमारा किस टेंस में है। रिपोर्टेड स्पीच में देखिए यहां पे हैज और मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसका मतलब ये कि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, तो ये change जब होगा तो किसमें होगा, ये पास्ट परफेक्ट में होगा, यानी कि ये हो जाएगा Geeta said that Sandhya had completed her work. और देखते हैं, मान लीजिए यहां पे ये वाक्य है Rajneesh said comma not comma Sonam has been sleeping for two hours. तो यहां देखिए रिपोर्टिंग वर्ब मैंने आपसे कहा है, फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, सबसे पहले आप क्या कहां ध्यान देंगे, कहां अपना दिमाग फोकस करेंगे, रिपोर्टिंग वर्ब पे। रिपोर्टिंग वर्ब देखिए यहाँ पे सेड है, यानी कि यह पास्ट टेंस में है। इसका मतलब यह है कि रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस भी पास्ट फॉर्म में होगा। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हैज बीन स्लीपिंग है, यानी कि यह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में है। तो ये change होकर के किसमें होगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में होगा। और रिपोर्टेड स्पीच को रिपोर्टिंग स्पीच से जोड़ने के लिए दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग होगा। तो इस प्रकार से इस वाक्य का indirect speech हुआ Rajneesh said that Sonam had been sleeping for two hours. तो इस प्रकार आपने सीखा अभी तक कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब आपका पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य प्रेजेंट टेंस के जिस फॉर्म में है, अगर इंडिफिनिट में है तो पास्ट के उसी फॉर्म में हो जाएगा, यानी पास्ट इंडिफिनिट में हो जाएगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है तो पास्ट कंटिन्यूअस में हो जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट में है तो पास्ट परफेक्ट में हो जाएगा, और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में है तो बदल करके पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हो जाएगा। क्लियर? अब आइए नेक्स्ट रूल देखते हैं। देखिए नेक्स्ट रूल क्या है? यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो और रिपोर्टेड स्पीच का वर्ब पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हो तो उसे हम पास्ट परफेक्ट टेंस में बदल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखते हैं, जब तक हम एग्जाम्पल नहीं देखेंगे हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो सकता। देखिए कितना मजा आ रहा है, कितना इजी वे में आप समझ रहे हैं, है ना आसान। बस आवश्यकता है बस आपको थोड़े से ध्यान देने की। मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको इसी तरीके से बहुत ही सिंपल वे में पूरा Narration का ए टू जेड आपको हंसते हंसते एकदम बहुत इजी वे में सिखा डालूंगा। देखिए यहां पे वाक्य, Direct speech का वाक्य क्या है? Ram said Garima cooked food. यहां पे देखिए ये रिपोर्टिंग वर्ब हमारा पास्ट टेंस में है, क्लियर। और रिपोर्टेड स्पीच में देखिए वर्ब जो है हमारा सेकेंड फॉर्म में है, इसका मतलब पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। तो रूल क्या कहता है कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है और reported speech past indefinite tense में है तो बदल करके पास्ट परफेक्ट टेंस में हो जाएगा और रिपोर्टेड स्पीच को reporting verb sorry reporting speech से जोड़ने के लिए दैट कंजक्शन का प्रयोग होगा। क्लियर? नेक्स्ट रूल देखते हैं। यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच का वर्ब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है तो उसे बदल करके हम किसमें change करेंगे? पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। आइए एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। Gopal said comma inverted comma Kiran was writing a letter. यहां देखिए ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच में क्या है, देखिए यहां पे वाज राइटिंग है। इसका मतलब यह है कि ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है, तो इसको change करेंगे तो किसमें ले जाएंगे इसको? इसको हम ले जाएंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में। और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में हेल्पिंग वर्ब क्या यूज होता है? Had been. क्लियर? तो ये वाक्य हो जाएगा Gopal said that Kiran had been writing a letter. फिर से ध्यान से सुनिए, Gopal said that Kiran had been writing a letter. Next rule देखते हैं। यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो और रिपोर्टेड स्पीच का वर्ब पास्ट परफेक्ट टेंस या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में हो तो उसमें कोई चेंजिंग नहीं होती, किसी प्रकार का कोई परिवर्तन वर्ब के टेंस में नहीं होता। ध्यान रखिएगा, रिपोर्टेड स्पीच को रिपोर्टिंग स्पीच से जोड़ने के लिए दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग हम करेंगे, जरूर करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे देखिए, Ashok said Rita had won the match. यहां देखिए ये जो रिपोर्टेड स्पीच, भाई रिपोर्टिंग वर्ब तो हमारा पास्ट टेंस में है ही है, ये देख रहे हैं। रिपोर्टेड स्पीच जो है ये पास्ट परफेक्ट टेंस में है, हैड लगा हुआ है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म है। तो रूल क्या कहता है कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच में पास्ट परफेक्ट टेंस है तो कोई चेंजिंग नहीं होगी, केवल दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग होगा। यहां देखिए केवल दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग हुआ है, बाकी से कामा इन्वर्ट कामा हटा देते हैं, फुल स्टॉप लास्ट में रहता ही। एक एग्जाम्पल और समझते हैं। Neelam said Mariam had been singing a song for two hours. पूरे इत्मीनान से समझिए, आराम से समझिए, कोई जल्दीबाजी नहीं। त्रुटि कहां से होती है? जब आप किसी चीज को बहुत जल्दी जल्दी समझना चाहते हैं। देखिए किसी चीज को सीखने का कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होता। अगर आप चाहते हैं कि आप पूरा परफेक्ट हो जाएं, कंप्लीट नॉलेज आपको हो, तो आपको पूरा विधिवत सीखना पड़ेगा। और सीखने के लिए तो आप इच्छुक है ही हैं और सिखाने की चाहत मेरे पास है। तो आइए देखते हैं इसको कैसे हम change करते हैं। यहां पे देखिए, Neelam said Mariam had been singing a song for two hours. यहां देखिए ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच में हैड बीन सिंगिंग, यानी कि यह रिपोर्टेड स्पीच जो है ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में है। तो रूल के अनुसार इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, केवल दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग करेंगे, बाकी सेम। क्लियर? आइए नेक्स्ट रूल देखते हैं। यहां देखिए यदि रिपोर्टिंग और पास्ट टेंस में हो और रिपोर्टेड स्पीच में मॉडल ऑक्सिलरी जैसे विल है, शैल है, कैन है, मे है, तो इसको हम change करते हैं। विल को हम वुड में बदल देते हैं, शैल को शुड में बदल देते हैं, कैन को कुड में बदल देते हैं, मे को माइट में बदल देते हैं। बाकी चेंजिंग पहले की तरह रहेगी, यानी दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग होगा। एग्जाम्पल से समझते हैं। He said Ram will go there. यहां देखिए ये रिपोर्टेड स्पीच में विल मॉडल ऑक्सिलरी का प्रयोग किया गया है, तो ये किसमें change होगा? वुड में होगा। और रिपोर्टेड स्पीच को रिपोर्टिंग स्पीच से जोड़ने के लिए दैट का प्रयोग होगा, यानी ये हो जाएगा he said that Ram would go there. Clear? Next example देखते हैं। Anuj said Geeta can sing a song. यहां देखिए कैन है तो बदल के हो जाएगा कुड में।
क्लियर? आइए आगे देखते हैं। नेक्स्ट रूल, यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच में would, could, should, must, might या आट टू है तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। फिर से ध्यान से सुनिए, भले ही रिपोर्टिंग वर्ब हमारा पास्ट टेंस में हो, रिपोर्टेड स्पीच में यदि वुड है, कुड है, शुड है, मस्ट है, माइट है या आट टू है तो हमें कोई परिवर्तन नहीं करना होता है, केवल दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, she said Gopal must work hard. Clear? अब यहाँ पे देखिए मस्ट है, कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, केवल दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग किया गया है। और एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पे देखिए यूज्ड टू है, इसका मतलब सीधे सीधे कोई परिवर्तन नहीं होगा। देखिए, चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या है, यदि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद कोई ऑब्जेक्ट है, ध्यान दीजिएगा, रिपोर्टिंग वर्ब की बात मैं कर रहा हूं, यदि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद कोई ऑब्जेक्ट है तो सेज अगर है रिपोर्टिंग वर्ब के रूप में तो उसको हम टेल्स में बदल देते हैं। यदि से है रिपोर्टिंग वर्ब के रूप में तो हम उसको टेल में बदलते हैं, और यदि सेड है तो उसको टोल्ड में बदलते हैं। जैसे यहां देखिए, अनिल सेज टू मी, यहां पे देखिए ये रिपोर्टिंग वर्ब है, इसके बाद यहां पे ऑब्जेक्ट दिया हुआ है टू प्रीपोजिशन लगाकर। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो सेज टू है ये किसमें बदलेगा, ये बदलेगा टेल्स में, और कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके दैट का प्रयोग करेंगे करेंगे। लेकिन एक चीज मैं आपको फिर बताऊं, यहां पे देखिए ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये प्रेजेंट टेंस में है, तो जब ये प्रेजेंट टेंस में है तो ये तो टेल्स में बदलेगा, लेकिन ये जो रिपोर्टेड स्पीच का वर्ब का जो टेंस है ये नहीं बदलेगा। क्यों? क्योंकि आप अभी थोड़ी देर पहले पढ़ चुके हैं कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में है या फ्यूचर टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस नहीं बदलता। क्लियर हुआ? तो क्या हो जाएगा इसका? इसका हो जाएगा Anil tells me that Ramesh has gone to Agra. यहां देखिए हैज सेम है, कोई परिवर्तन नहीं हुआ। क्लियर? और एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। See sorry Geeta said to Gopal, Kapil has written a letter. यहां देखिए, यहां सेड के बाद टू करके ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, यानी कि ये जो सेड टू है ये टेल्स में बदलेगा। किसमें बदलेगा? टेल सॉरी टोल्ड में बदलेगा।
ये किसमें बदलेगा? टोल्ड में बदलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए रूल्स में है सेड टू को टोल्ड में बदलते लेकिन अब चूंकि ये रिपोर्टिंग वर्ब हमारा जो है पास्ट टेंस में है, तो रिपोर्टेड स्पीच का ये जो टेंस है, वर्ब का जो टेंस है, ये भी पास्ट टेंस में होगा ना। तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा Geeta told Gopal that Kapil had written a letter. यहां देखिए हैज किसमें बदल गया? हैड। क्लियर हो गया? चलिए आइए आगे देखते हैं। अब ये रूल्स जो आपने वर्ब के टेंस में पढ़े, इसके कुछ अपवाद भी। आपने अभी तक पढ़ा कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस बदल रहा है। लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियां आती हैं या कुछ ऐसे अपवाद हैं जहां पे रिपोर्टिंग वर्ब भले ही पास्ट टेंस में हो, उसके बावजूद भी रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस हम नहीं बदलते हैं। वो कौन-कौन सी कंडीशंस हैं, आइए उसको देखते हैं। पहला अपवाद क्या है कि भले ही हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो, लेकिन रिपोर्टेड स्पीच में यदि यूनिवर्सल ट्रुथ हो, सदा सत्य कोई बात कही गई हो, या हैबिचुअल फैक्ट यानी कि किसी की आदत संबंधी कथन हो, आदत संबंधी बात हो, तो हम रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस नहीं बदलते। एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं यहाँ पे, our teacher said the earth moves round the sun. हमारे अध्यापक ने कहा कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है। ये यूनिवर्सल ट्रुथ है। साइंटिस्ट यानी वैज्ञानिकों ने इसे साबित भी किया है कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि भले ही ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है पास्ट टेंस में भले ही है, लेकिन चूंकि रिपोर्टेड स्पीच में यूनिवर्सल ट्रुथ है, इसलिए इसमें हम कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, केवल कामा और इन्वर्टेड कामा को हटा करके दैट कनेक्टिंग वर्ड का प्रयोग करते हैं, बस। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा, देखिए यहां पे, our teacher said that the earth moves around the sun. Clear? आइए दूसरा एग्जाम्पल लेके देखते हैं। Raju said to me he plays with right hand. Raju ने मुझसे कहा कि वो दाहिने हाथ से खेलता है। अब देखिए यहां पे वो दाहिने हाथ से खेलता है, उसकी आदत है, राजीव की आदत है कि वो दाहिने हाथ से खेलता है। तो चूंकि इसमें आदत संबंधी कथन है, आदत संबंधी बात है, इसलिए हम इसमें कोई बदलाव नहीं करेंगे। लेकिन यहां देखिए रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट भी है साथ, इसलिए ये टोल्ड में बदल जाएगा। क्लियर? और कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके दैट लगाएँगे, बाकी सेम उसी तरह रहेगा। यानी कि Raju told me that he plays with me, sorry with the right hand. Clear? दूसरा अपवाद क्या है उसको देखते हैं। अभी एक वाक्य और है, देखिए, he said to his brother dogs bark at stranger. वो अपने भाई से कहा कुत्ते अजनबियों को देख के भौंकते हैं। कुत्तों की तो आदत होती है भौंकना, तो चूँकि यहाँ पे आदत संबंधी कथन है इसलिए इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, प्रेजेंट टेंस में है और प्रेजेंट टेंस में ही रहेगा। क्लियर? हाँ, यहाँ देखिए सेट के बाद ऑब्जेक्ट है इसलिए टोल्ड में बदलेगा और बाकी यहाँ दैट का प्रयोग होगा। क्लियर? तो ये हो जाएगा he told his brother that dogs bark at stranger. Clear हुआ? आइए नेक्स्ट अपवाद देखते हैं। अपवाद क्या है? यदि रिपोर्टेड स्पीच में प्रोवर्ब यानी कि कहावत दी गई है तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस नहीं बदलता है। फॉर एग्जाम्पल यहां देखिए, he said honesty is the best policy. <clears throat> ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। यहां देखिए रिपोर्टेड स्पीच में ये प्रोवर्ब है, कहावत है, इसलिए इसके टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होगा, केवल यहां कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके दैट का प्रयोग करेंगे, तो ये हो जाएगा he said that honesty is the best policy. Clear? चलिए आइए और देखते हैं नेक्स्ट अपवाद क्या है। यदि रिपोर्टेड स्पीच में हिस्टोरिकल फैक्ट यानी ऐतिहासिक तथ्य है तो भी रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस नहीं बदलता है। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए यहाँ पे, our teacher said Gandhi ji died in January 1948। यहाँ पे देखिए रिपोर्टेड स्पीच में हिस्टोरिकल फैक्ट है, गांधी जी 1948 में इनकी डेथ हुई थी। आप हिस्ट्री की बुक में इसको सर्च कर सकते हैं, चूँकि इतिहास में इसका जिक्र है इसलिए ऐतिहासिक कथन हुआ, ऐतिहासिक तथ्य हुआ। दैट्स वाई इसमें कोई परिवर्तन हम नहीं करते हैं, केवल कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके और कनेक्टर के रूप में दैट का प्रयोग करते हैं। क्लियर? क्या हो जाएगा इसका? Our teacher said that Gandhi ji died in January 1948। Clear?
आगे देखते हैं नेक्स्ट अपवाद। यदि रिपोर्टेड स्पीच में पास्ट टेंस में एक ही समय पर दो कार्यों के होने का प्रसंग हो तो भी रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब का टेंस नहीं बदलता है। यहां देखिए, he said my wife was making lunch when I was studying. यहां पे ध्यान से देखिए, रिपोर्टेड स्पीच में दो कार्य हो रहा है, दो कार्यों के एक साथ होने का प्रसंग है। मेरी पत्नी लंच तैयार कर रही थी और मैं पढ़ रहा था, दोनों एक ही समय में हो रहा है। तो जब कभी रिपोर्टेड स्पीच में एक ही समय पे दो कार्य हो रहे हैं तो हम इसके वर्ब के टेंस में कोई बदलाव नहीं करते हैं। तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा he said that his wife was making lunch when he was studying. Clear? तो फ्रेंड्स, ये था कुछ अपवाद जो हमें जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि रूल्स के चक्कर में हम फंस करके और इस तरह के वाक्य अगर हैं रिपोर्टेड स्पीच में तो उसको भी हम बदल दें तो हमसे त्रुटि हो जाएगी। क्लियर? तो अब आइए अगला अपवाद हम देखते हैं। अगला अपवाद क्या है? यदि रिपोर्टेड स्पीच में कोई इमेजिनरी चीज है, काल्पनिक कोई शर्त है, कंडीशन है, इमेजिनरी कंडीशन है, तो भी उसमें कोई बदलाव नहीं होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देखिए यहाँ पे, she said if I were rich I would help him. वो कही यदि मैं धनी होती तो मैं उसकी मदद करती। यहां देखिए, यदि मैं उसकी, मैं यदि धनी होती तो उसकी मदद करती। तो यहां पे देखिए रिपोर्टेड स्पीच में ये काल्पनिक शर्त है, ना तो वह धनी है और ना वह मदद कर रही। अगर वो धनी होती तो काल्पनिक शर्त है, तो यहां भी कोई बदलाव नहीं होगा। यानी कि ये वाक्य जब हम इनडायरेक्ट में बनाएंगे तो हो जाएगा she said that if she were, if she were rich she would help him. Clear? तो फ्रेंड्स आज हम यहीं तक रहने देते हैं। इसके बाद चूंकि आप ऊब गए होंगे, इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में आगे की चीजें पढ़ेंगे। आज आपने जो टेंस है उसमें बदलाव सीखा, आपने रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब को हम किस प्रकार बदलते हैं उसको आपने सीखा, और कुछ अपवाद आपने जो सीखा ये जानना बहुत जरूरी था। तो आज हम आपको कुछ होमवर्क दे देते हैं, आप इसको तब तक करिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके आगे प्रोनाउन की चेंजिंग, निकटता बताने वाले शब्दों की चेंजिंग और कुछ अन्य प्रकार के वाक्यों को बदलना सीखेंगे। तब तक आप ये स्क्रीन पे जो वाक्य आपको दिख रहे हैं इसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाइए, आपको पता चल जाएगा कि आपने कितना सीखा। मुझे उम्मीद है कि आपने आज बहुत कुछ सीखा होगा, आपको बहुत मजा आया होगा। यदि आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन हिट करना ना भूलिए, और यदि आपने अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो मेरा चैनल तुरंत सब्सक्राइब करिए, bell icon दबाइए, तभी तो हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। और कमेंट करके ये बताना मत भूलिए कि आपको यह मेरा लेक्चर कैसा लगा। Thank you, have a nice day.